देखो प्रेमियों, समय की चेतावनी बराबर गुरु महाराज भी देते रहे और हमको भी देना पड़ रहा है। आगे का जो समय है वो अच्छा नहीं है, भारत देश के लिए ही नहीं, विश्व के लोगों के लिए अच्छा नहीं है। और कुछ देशों में आप अगर समाचार देखते हो या उधर विश्व के तरफ विश्व पटल पर आपकी नज़र जाती है तो देखो बहुत से देश और बहुत से देश को चलाने वाले, देश में रहने वाले लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। उनको इस बात का आभास हो गया है कि हमारी ज़िंदगी इस समय पर तलवार पर चलने की तरह से है, बारूद के ढेर पर हम खड़े हैं और कभी भी हम ख़त्म हो सकते हैं। जैसे इस समय पर कुछ देशों की सीमाओं पर जो फौज लगी हुई है उसको कुछ भरोसा नहीं है कि हम वापस अपने बच्चों के बीच में जा पाएंगे, परिवार वालों के पास पहुंच पाएंगे, हम इस जगह को छोड़ करके मैदान में जा पाएंगे, ठाट बाट और हाट बाजार हम देख पाएंगे। तो अब आप ये समझो, ऐसे ही हाल कुछ देशों में लोगों का हो रहा है। इस वक्त पर जो माहौल तैयार हो रहा है, युद्ध का माहौल तैयार हो रहा है, और ये जो सक्षम देश हैं, जो सबल देश कहलाते हैं, इनमें अगर लड़ाइयाँ शुरू हुई, इन्होंने अपनी प्रेस्टीज बनाया, तो विश्व युद्ध होने में कोई भी देर नहीं लगेगी। ये लड़ाई यानी छोटी लड़ाई बड़ी लड़ाई बन जाएगी, विश्व युद्ध बन जाएगा। और विश्व युद्ध में यानी कौन बचेगा कौन रहेगा। जब छोटे युद्ध में नहीं बचते हैं तो विश्व युद्ध में कैसे बचेंगे? जब गृह युद्ध में नहीं बचते हैं, जब घर के लड़ाई में नहीं बचते हैं, भाई भाई को मार देता है, बेटे को मार देता है, पति पत्नी को मार देता है, पत्नी पति को मार देती है, तो जब चारों तरफ लड़ाई का माहौल हो जाएगा तो ये धन दौलत, पुत्र परिवार, या मान और प्रतिष्ठा, आप तो पढ़े लिखे लोग हो, बुद्धिजीवी लोग हो, सोचो किसी का रह जाएगा? किसी का नहीं। या सोचो आप किसी के काम आएगा? किसी के काम नहीं आएगा। इसलिए इस समय पर ज़रूरत है कि आप जगो, लोगों को जगाओ, बातों को समझो और लोगों को समझाओ, अपनी ही अपनी भी जान बचाओ, दूसरों की भी जान बचाओ। प्रेमियों, इस वक्त पर विचार करने का, आपको सोचने का अवसर ये मिला है। यह समय जब निकल जाएगा तो समय चूक पुण्य का पछताने का वर्षा जब कृषि सुखाने, जैसे खेत सूख गया और बरसात हुई तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसे ही जब समय निकल जाएगा तो फिर पछताने से क्या होगा। समय पर चेतो, समझो, जानो और बातों को पकड़ो, रास्ते को पकड़ो, रास्ते पर चलो।